हेलो गाइस, वेलकम बेक टो अनदर व्लॉग, मेरा नाम रिशव है और मैं हनोई वियतनाम से हूँ, मैं इंडिया में मुझफ़नेगर कर रहने वाला हूँ और मैं पिछले चार साल से वियतनाम हनोई में जॉब करता हूँ, और जैसे गयार एक बहुत खुशी की बात है कि आ चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं, आज इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा चार साल का अनुभाव के अनदर कि क्या यहां पर वियतनाम में प्रोज है और कौन है, यानि कि आच्छी बाति है, क्या बुरी बाती है अगर आप वियतनाम में जॉब करते हैं, तो सबसे पहले मैं अच्छी बातों की बात करूँगा अच्छी बात में नमबर एक है अगर आप permanent job करते हैं वियत नाम के अंदर as a yoga teacher, as a English teacher तो काम बहुत कम है और आपकी salary बहुत ज़्यादा होती है काम के, काम से ज़्यादा काम इतना ज़्यादा नहीं होता है कि आप सुबह के 9 बज़े से लेके रात के 10 विज़े तक काम कर रहे, job कर रहे नहीं, आपको दिन की मुश्किल से 3 किलास या 2 किलास पढ़ानी होती है मुश्किल से मानके चलो 24 घंटे में 160 मिनट या 180 मिनट आपको पढ़ाना होता है, इससे ज़्यादा पढ़ाना ही होता 3 किलास से मानके चलो 60 मिनट की एक किलास होगी तो यह सबसे अच्छी बात है, अगर वियतनाम में आप जॉब करते हैं, as a yoga teacher पैसे आपकी salary जो है लाख से उपर जाती है, अगर आप डेली के 180 मिनट पढ़ाते है और Saturday Sunday off होता है लेकिन अगर आप बड़ी सीटीज में हैं जैसे मैं हनोई में हूँ, तो यहाँ पर Saturday Sunday off नहीं होता है, 24, यहाँ पर 7 दिन, yoga center खुलते हैं 7 दिन जो है, सारे काम चलते हैं सारे fitness center खुलते हैं, नमबर एक बात हैं, यहाँ की जो माताएं हैं, बहने हैं बहुत ही अच्छी हैं, वे हर चीज में आपकी help करती हैं, बहुत ज़्यादा friendly अगर आपको कभी भी कोई भी तकलीफ होई रात के time, दिन के time, सुबह के time तो आप अपने member को phone कर सकते हैं या आपका landlord हुआ आप उसे phone कर सकते हैं, उनसे message कर सकते हैं, तो आपकी तुरंत मदद करते हैं यहाँ से दो साल पहले मेरे जो है, एक बार पेट में दर्दुआ था तो मेरे landlord ही मुझे hospital लेके गया था रात को दो बजे, मैंने खाली एक miss call मारी थी, या message छोड़ा था मिनने की बुझे पेट में बहुत दर्दूरा, तो यह बहुत अच्छी बात है वियतनाम के अंदर ऐसे ही, बहुत ladies जो हैं, यहां की वो इतना प्यार, इतनी महबबत करती हैं, आपको जो है अपने पुत्र की तरह और अपने दोस्त की तरह आपको रखती है इतना अच्छा यहां का माहौल है as a yoga teacher, अगर आप yoga teacher है तो ladies आपकी बहुत, बहुत, बहुत care करेंगे, तीसरी चीज है food, food यहां का बहुत ही अच्छा है बहुत tasty है, बहुत ही जो है लाबदा है, healthy food है क्योंकि यहां पर अधिकतर सारे food जो है, boiled खाय जाते है याद रखिए, Vietnam में masala नहीं खाय जाता, जैसे हमारे यहां खाय जाते है गरम masala होगी, काली मिर्श होगी या और अलग-अलगता रहे के जितने ही masala होगे, धनिया होगी जितने ही masala खाते हैं यहां पर कोई masala नहीं खाय जाता अधिकतर यहां का food आपको non-mage मिलेगा मैंने कई बार काया अपनी वीडियो में चाइना और वियतनाम, जापान इन देशों में एक कहवत है कि जो भी जीव जनतू चार पैरो वाला है, वो सब यहां पर खाय जाता है खली कुर्सी मेज को छोड़के बाकि सारे जीव जनतू यहां पर खाय जाते है लेकिन उसकी चिंता आप ना करें यहां पर जो है वेज फूड भी है वेज फूड भी बहुत अलग-अलग तरेका है बहुत अच्छे अच्छे रेस्टोन है थोड़ा सा आपको धूड़ना पड़ेगा तो अगर आप जो है फूड के शोकीन है अगर आप सब कुछ खा लेते हैं तो यह देश आपके लिए बनाए याद रखे फूड बहुत अच्छा है बहुत टेस्टी होता है बस आपको धूड़ने की जगे होनी चाहिए आप जैसे धूड़नेंगे आपको पता लग जाएगा रेस्टोनेंट तो आप रेगूलर वहाँ पर जाएंगे तीसरी चीज़ है पेट्रोल पेट्रोल बहुत सस्ता है यहां पर बाइक है आप मानके चलो एक बार टंकी फूल होने पर मेरे पर आप मानके चलो एक्टीवा है आपने कई मेरी वीडियो पड़ी भी है जिसमें मैं सर्वीस सेंटर पर गया वाँ हूँ अपनी एक्टीवा लेके वीडियो पड़ी वीडियो पड़ी है मेरे चैनल के उपर आप देख सकते है मैं कौन सी बाइक की बाद कर रहा हूँ तो पेट्रोल यहां पर बहुत सस्ता है जैसे कि मैं न्यूज में देखता हूँ कि इंडिया में पेट्रोल 100-100 कभी-कभी इतना उपर जा रहा है लेकिन वियत नाम में पेट्रोल बहुत सस्ता है यानि एक बार टंकी में जो फूल करा लेता हूँ एक बार जो है 100 V&D लगते हैं यानि 300 V&D 300 रुपे में इंडिया के 300 रुपे में मेरी एक बार टंकी फूल हो जाती है उसमें दिक्कत नहीं होगी चौती चीज़ है अगर आपको घूमने फिरने का बहुत शोक है आप घूमकड प्रवर्ती के हो तो ये देश आपके लिए बना है इतना सुंदर देश है और इतना जादा बहुत कुछ घूमने को है न कि आप आपके पास समय कम होगा लेकिन घूमने की जगे इतनी सारी है मेरी भी बहुत सारी वीडियो पड़ी है दालत की नाचांग की मैं अभी जो है टेट फेस्टिवल में जब हैपी न्यू येर आया था चाइनीज न्यू येर चला था तो मैं नाचांग और दालत गया था जिन्होंने वे वीडियो नहीं देखिए वे जरूर मेरे चैनल पर वीडियो देखें तो उन्हें पता चल जाएगा कि ये देश कितना सुन्दर है तो अगर आपको घूमने से प्यार है अगर आप घूमना चाहते हैं शांती चाहते हैं एक बात याद रखें हैं जितनी भी जगे हैं बहुत शांती है बहुत साफ सुत्रा है बहुत अच्छा प्लेस है बतलब देख के आपको सकून मिल जाएगा तो जिन्हें घूमने का शौक है वे जरूर जरूर नाचांग हो गया दालत हो गया, हालोंबे हो गया, दानंग हो गया ठीक है दालत सिटी हो गी और आपका होयान हो गया ये ऐसी सिटी हैं जिन्हें आपका भी एवाइट करी नहीं सकते हैं यहां तो हर कोई जाने को मरा जाता है और दालत में भी दालत घूम गया तो इस देश में आप कभी बोर्ण नहीं होगे सबसे आखरी point सबसे आखरी point है coffee इतनी best coffee मिलती है ना यहाँ पर world की इतनी strong coffee है अगर आप सोड़े हो ना अगर आपके अंदर उर्जे की कमी हो तो वो coffee पिते ही ना आप जग जाओगे और energy का level इतना high हो जाएगा ना कि बस आप टेस्ट इतना अच्छा होता है ना टेस्ट बहें कर रहें अलग-अलग तरे की coffee होती हैं आपे ठीक है दूद वाली होगी शहद वाली होगी बूरे वाली होगी आपको जए only black coffee पीनी और भी बहुत अलग-अलग तरे की जो खाली वियतनाम में मिलते हैं कहीं और मिलती भी नी तो ये मैंने आपको बताए फाइदे वियतनाम में अगर आप लंबे टाइम तक रहना चाहते हैं और अगर आप यहाँ पर job करते हैं अब आ जाते हैं कुछ ऐसी बुरी बातों पर जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और जो आपको पता होना चाहिए वियतनाम में सेटन होने से पहले नमबर एक है traffic मैं हनोई में job करता हूँ मेरी किलास अब है 6 बजे तो मैं घर से निकलूँगा 5 बजे 5 भी नहीं 4.45 में निकलूँगा और मेरी किलास है मेरे घर से जो है 8 किलोमेटर दूर है तो आप देखे रहें 6 बजे की किलास में 4.45 में क्यों निकल रहा है मतलब एक घंटा पहले क्योंकि traffic इतना है इस हनोई के अंदर इतना traffic है अगर आप एक जगे रुख गे ना मतलब मालो किसी एक traffic की light ओपर रुख गे आप कम से कम 20 से 25 मिनट आप भही फसे रहोगे इतना traffic है तो हनोई के अंदर ये बहुत बड़ी समय से हनोई के जितनी big cities है ना हनोई होगी, होची मीन होगी, दानांग होगी दालत होगी, ठीक है ना इन city में traffic बहुत है खासकर हनोई में तो बहुत है बाकि हनोई होची मीन तो आप मान के चलो high level का traffic है यानि अगर आप एक घंटा, देर घंटा पहले घर से नहीं निकले ना तो अपनी job पे या अपनी class में या किसी वोगर अपने time दे रखो, कहीं मिलने के लिए वहाँ नहीं पहुच पाने के आप यह मान के रख लो, पहुची नहीं पाने के आप और drive करना भाई drive करना इतना खतरना कहना है अगीक मैं बता नहीं सकते कि drive कितनी खतरना कहना है, drive करनी आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए अच्छे वाली, यह नहीं कि हाँ मैंने चला के देखिए घर पे, यह मैंने दस साल पहले चलाई थी बाइक मुझा आती, नहीं अगर यहां की सड़कों पर आपको बाइक चलानी है यहां की सड़कों पर आपको जो है लिए पिर ट्रेफिक नमबर दो, जो है जब आप समान खरीदने जाते हैं इसी मॉल में जाते हैं, किसी दूकान पर जाते हैं किसी शॉप पे जाते हैं, जो भी समान खरीदते हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं होता यानि आप कुछ समान खड़ीद दोगे या तो आप फोटो देखके समझ जाओ कि हावा इसके अंदर क्या है जैसे इंडिया में है इंडिया में हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है या आप किसी और सिटी में जाओगे वहापे हिंदी में भी है इंग्लिश में हुए हां, इंग्लिश में नहीं है हर चीज के उपर, रैपर के उपर वो सब कुछ वियतनामी लेंग्वेज में लिखा होता है एक बार ऐसा हुआ था, मैं अंडे लिया था अब अंडे दो तरह के हो है, एक तो होते हैं बत्तक वाले और एक होते हैं वो चिकन वाले, अब चिकन वाले एक पे उन्होंने बत्तक बना रखी थी मतलब बत्तक और चिकन दुन्हों सेम से लग रहे थे तो मैं गलती से जो हूँ, बत्तक वाले एक लिया था जबकि मैंने पढ़े भी थे, सब कुछ था लेकिन वो डिफरेंट थे तो ऐसी गलत फैमी आपसे ना हो, ऐसी गलत या ना हो कि आप मॉल में जाओ और लेने कुछ जाओ और लेके कुछ आ जाओ तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रो है, कौन है यापे, कि भाई जो है, फूट पर जो है, इंग्लिश वेल लेंग्वेज बहुत कम लिखी भी होती है बहुत रेयर लिखी भी होती है, तो आपको पता होना चाहिए, क्या खरीदने जाड़े, या आपको कहां से क्या चीज खरीदनी है ठीक है, तीसरी शी जागी है आपकी लेंग्वेज, लेंग्वेज की बहुत बड़ी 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 दिक्कत है आप बिना language के survive नहीं कर पाओगे job नहीं कर पाओगे as a yoga teacher क्योंकि आप अपनी class के अंदर English language भी use करते हो Vietnam language भी use करते हो जो member आते हैं वो सब के सब English नहीं जानते, वो सब के सब English नहीं समझते, तो आप उन्हें कैसे समझाओगे अपनी बात, आप उन्हें कैसे कोई posture कराओगे, कैसे बताओगे कि ये posture को ऐसे करना है वैसे करना है तो इसके लिए आपको Vietnam language आनी बहुत जोड़ी है आप भार बोलें, ना बोलें आप भार किसी से Vietnam language बोलें ना बोलें, शौप पे जाके बोलें ना बोलें लेकिन आपको अपनी क्लास के अंदर वियतनामी language आनी चाहिए ये मेरा experience है, अगर आपको लंबे समय तक वियतनाम में जॉब करनी है तो आपको वियतनाम language आनी ही आनी चाहिए इतनी तो आनी चाहिए कि आप उन्हें बता सको, मैं आपको क्या करवाना चाहिए तो इसलिए language की बहुत बड़ी दिक्कत है कहीं भी जाओगे तो language English कोई नहीं बोलता, बहुत rare बोलता है बहुत कम बोलता है, किसी रेश्टों में जाओगे कुछ बताओगे, तो वहाँ आपको फोटो दिखाना होता है Google पर अब किसी की मजबूरी है अब वो वियतनामी लेंग्विज नहीं जानता तो वो कैसे समझावेगा सामने वाले को या तो Google Translate यूज करेगा या जो है अपना मुबाइल से फोटो दिखार गेगा कि मुझी ये खाने में चाहिए तो मैरे साथ कभी स्टार्टिंग में दिख्कत रहा तीं अब दिखकत नहीं हो泣ी लेकिन बहर मार्केट में दिखकत होती है लेकिन किलास मेरे मेरे जो है वीटनामी लेंग्विज में होती है अब 300 से बड़ा पॉइंट है पॉल्यूशन बहुत बैंकर लेवल का है आपने देखा होगा यहां मास ना जब कोवीड नहीं था तब भी ऐसे ही लोग पहनते थे जैसे आज के समय में कोवीड में पहन रहे हैं तो इस तरीक आप इस बात संदर लग मास्क होना बहुत ज़रूरी है यह लिख के रख लो टैटू बन वालो इसका मास्क होना बहुत ज़रूरी है चाहे कोवीड हो कोवीड ना हो बीमारी कोई हो बीमारी कोई ना हो शांती हो सब जगे लेकिन मास्क होना बहुत ज़रूरी है जहां भी जाओगे जब भी नोजनियाइनवे मास्ट पहेनने वी हैं मातर एक आप वही अलग दिखोगें वहाँ सब में जिन्होंने जिसने मास्क नहीं पहना रखा तो इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप वेटनाम में जॉब करें या कुछ भी करें मास जरूर पहन के रखें चाए कोवीड खतम हो जाए या नहीं हो जाए चौती चीज आते हैं मैप्स गूगल मैप्स बहुत ही बहुत ही अजीब तरह के हैं यहां के रास्ते यानि एक सिटी से दूसरी सिटी में जाने के लिए बहुत दिक्कते होती है तो गूगल मैप का आप सही सही यूज करें पहले पता लगा ले कि आपको कहां जाना है कितनी देर का घंटेग है कितनी देर के कितनी देर कर आपका रास्ता है और किस कौन-कौन से किस तरीके से किस ब्रीज के उपर को जाना है कई बार ऐसे होते हैं कई ब्रीज बना एलाओ नहीं होता यानि जैसे इंडिया में इंडिया में तो आप जा सकते हैं बिल्कुल ठीके न कहीं से भी कहीं को भी निकाल दो अपनी बाइक लेकिन यहां निकाल सकते हैं अपनी बाइक की कहीं भी निक करते हैं तो इस बात का आपको पता ना चाहिए कौन सी सड़क कहां पर ली जा रही है क्योंकि अगर आप किसी भी गलत ब्रिज पर चड़े तो वहां पर आपका चलान कर जाएगा बिल्कुल चाहे आप फॉर्णर हो चाहे आप वियतनम्मी हो कोई वियतनम्मी तो चड़ती ही कोई डोकने का निकोई टोकने मेरे साथ कई बार ऐसा हुआ घलत ब्रिज पर मैंने बाइक चला दी क्योंकि गूगल मैप देखके चला ना मैं गोगल मैप में कई रास्ते हो दिखाता है आपको ढूंडना पड़ता है वहीं पर पूछना पड़ता है बाइक रोक के इधर द जयान रखे कि गूगल मैप का सही स्थमाल करें देख दाके और सबसे बड़ी बात है पानी पानी जो है इनहां पर जो है टैप वाटर नहीं होता यानि टंकी वाला पानी नहीं होता आपको जो है एकवागार्ड लगाना होता है या आपके पास स्कैटल हो गरम पानी करके पीछी इंडया में है, लेकिन वियतनाम में बहुत बड़ी समस्य है, किसी भी सिटी में चले स्यर्ज किया को है, आपको मिलेगी मिलेगी तो यही मैं आपको बताना चाहरा था इस वीडियो के माध्यम से कि क्या प्रो है और क्या कौन है वियतनाम एक बहुत बढ़िया देश है बहुत सुन्दर देश है बहुत अच्छा देश है अगर आप यहाँ पर जॉब करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें कोशन पूछें वियतनाम से रिलेटीड आपको कोई भी कोशन पूछन पूछना हूँ तो मैं उसका रिपलाई जरूर जरूर करता हूँ हमेशा करता हूँ और आज जैसे की जो है उत्तर परदेश में योगी जी की सरकार बन गिये मुझे बहुत खुशी हुई है मुझे नहीं हां से यू फोलो करता हूँ तो आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो योगी जी की वज़े से इस चैनल को जरू जरू सब्सक्राइब करें